Hello friends, welcome to my channel Sanvi Ki Pathshala. Friends, in this video we will continue our series of MPPSC Assistant Professor Exam -2017 English solved paper. So let's see. Friends, इस सीरीज को स्टार्ट करने से पहले, इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखने से पहले मैं आपके साथ एक बात को रखना चाहती हूँ, मतलब आपसे एक बात share, अ, साझा करना चाहती हूँ कि आजकल न्यूज़ में और यूट्यूब प्लेटफॉर्म में बहुत सारे वीडियोज़ देखने को मिल रहे हैं कि MPPSC Assistant Professor का एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, 3 मार्च को यह एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई जाएगी या नहीं करवाई जाएगी, या फिर डेट इसका एक्सटेंड होगा। और जो अभी फॉर्म रीओपन हुए हैं उसका लास्ट डेट कब है, कब तक यह फॉर्म फिल होगा और कोर्ट का जो केस है वह किस तरह से है, बहुत सारे वीडियोज बन रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि अगर आप सीरियस एस्पायरेंट्स हैं, अगर आप लाइफ में कुछ करना चाहते हैं तो ये सारे बातों को, ये सारे वीडियोज को नेगलेक्ट करें, क्योंकि यह पहला कंडीशन हमारे साथ नहीं हो रहा है। क्योंकि फ्रेंड्स, आप लोगों को पता होगा UGC-NET में भी जब कोरोना का टाइम था उस समय भी एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा डिले हो रहा था और इस, इसमें भी UGC-NET में भी एग्ज़ाम होगा, रिजल्ट कब आएगा, एडमिट कार्ड कब आएगा, इस टाइप से एजम्पशन बन रहे थे। ठीक इस एग्ज़ाम में भी ऐसी ही कंडीशन आ गया है हमारे पास। तो फ्रेंड्स, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। जिस तरह से UGC-NET में डिले हो रहा था एग्ज़ाम को लेके और लास्ट में UGC-NET NTA ही रिलीज करती थी कोई भी नोटिस और एग्ज़ाम कंडक्ट करती थी, लेती थी, ठीक उसी प्रकार MPPSC Assistant Professor का एग्ज़ाम भी लोक मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा ही लिया जाएगा या फिर इसका डेट एक्सटेंड किया जाएगा। जो भी कुछ होगा यही करेगी, मतलब MPPSC Assistant Professor सरकार ही करेगी। तो हमें इससे कोई भी डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। हालाँकि थोड़ी सी डीमोटिवेशन होती है, लेकिन अब हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। तो इसलिए फ्रेंड्स, 3 मार्च को एग्ज़ाम हो या फिर डेट एक्सटेंड हो, इससे कोई हमें फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। हमें अपनी प्रिपरेशन को अच्छी देना चाहिए, प्रिपरेशन में लगे रहना चाहिए ताकि यह एग्ज़ाम को हम लोग क्रैक कर सके। सो फ्रेंड्स, आज है चौबीस, कल है पच्चीस फरवरी। तो अब पच्चीस फरवरी को ही पता चलेगा कि यह एग्ज़ाम तीन मार्च को होगी या नहीं होगी, क्योंकि पच्चीस मार्च को ही, सॉरी, पच्चीस फरवरी को ही एडमिट कार्ड आने वाली है। तो चलिए देखते हैं कल एडमिट कार्ड आती है या नहीं आती है। Now friends, अब हम लोग अपनी सीरीज को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि यह सीरीज बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे इस एग्ज़ाम के लिए। और फ्रेंड्स, यह जो solved paper है MPPSC Assistant Professor की, जो दो हज़ार, दो सौ क्वेश्चन है, वह मतलब यह एक रामबाण है हर एग्ज़ाम के लिए, चाहे वह किसी भी स्टेट से असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती निकले या फिर UGC-NET हो या फिर SET एग्ज़ाम हो, सभी एग्ज़ाम के लिए यह क्वेश्चन पेपर बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। सो हम लोग चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने वन टू फिफ्टी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया था, और अगर आप वह वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक डाला हुआ है, तो आप ज़रूर से वहाँ पे जाके देख ले फ्रेंड्स। सो हम लोग चलिए अब हम लोग फिफ्टी वन से स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करना विथ analysis. तो हमारे पास फिफ्टी वन क्वेश्चन है। Frailty the name is women is a famous from the play. यह जो फ्रेज लिखा हुआ है frailty the name is women, वह कौन सा शेक्सपियर के प्ले से लिया गया है फ्रेंड्स? तो हैमलेट, हैमलेट में हैमलेट के द्वारा यह फ्रेज बोला गया था, और हैमलेट है वह one of the famous tragedy Shakespeare के द्वारा लिखा गया है। और यह जो फ्रेज है वह एक्ट वन सीन टू में बोला गया है। We have next question is name the autobiography of Kamala Das. इन चारों ऑप्शन में से कमला दास के द्वारा कौन सी ऑटोबायोग्राफी लिखी गई है? तो माई स्टोरी, इंते कथा, जिसे ऑटोबायोग्राफी कहा जाता है, मतलब ऑटोबायोग्राफी है कमला दास का। इसने इस स्टोरी में, इस नॉवेल में इन्होंने कमला दास ने अपनी जीवनी के बारे में लिखा है। और यह जो कमला दास है वह एक कॉन्फेशनल इंडियन पोएट थी। यह अपने जीवन से रिलेटेड सारे स्टोरी को अपने पोएम के जरिए लिखती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, what did the Pre Raphaelite aim at? Pre Raphaelite जो 1848 में विक्टोरियन एज में आया था या जोनरा, उसका मेन एम क्या था? तो इसका मेन एम था showing interest in medievalism, pictorial realism with symbolic overtone, unique of flesh and spirit. ये तीनों क्वालिटी इसमें थे प्री रेफेलाइट जॉनरा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of his essay T S Eliot introduce the term objective correlative. Friends, इन चारों ऑप्शन में से टी एस इलियट के द्वारा टर्म क्वाइन किया गया है जो ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव है वह किस एसे में किया गया है? तो हैमलेट एंड हिज प्रॉब्लम में ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव को टर्म को क्वाइंट किए हैं T S Eliot. Next question है friends, who is the person that appears throughout the Waste Land? Wasteland जो टी एस इलियट के द्वारा लिखा गया है उसमें कौन सा पर्सन है जो अपीयर होता है? तो टायर, टायर्सियस। टायर्सियस नरेटर भी होता है इस पोएम का और ब्लाइंड होता है, और यह जो टायर्सियस है वह इस वेस्टलैंड में अपीयर होता है एज ए पर्सन। नेक्स्ट है, which of the following plays begins with the line if music be the food of love play on. यह जो फ्रेज है या जो लाइन है वह कौन सा वर्क में बिगनिंग होता है इस फ्रेज से? तो ट्वेल्थ लाइट नाइट जो विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है इस लाइन से इस प्ले का ओपनिंग होता है friends. Now we have next question, the twice born fiction a critical study of Indian fiction is written by. तो मीना मुखर मीनाक्षी मुखर्जी के द्वारा यह बुक को लिखा गया है। नेक्स्ट है, Kurtz a powerful figure appear in the novel. Kurtz Kurtz जो एक कैरेक्टर है वह किस नॉवेल में अपीयर होता है? तो हार्ट ऑफ डार्कनेस जो जोसेफ कॉर्नेट के द्वारा लिखा गया है, 1899 में पब्लिश हुआ, उसमें कुर्ट्ज अपीयर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the essay can the subaltern speak was written by. यह जो एसे है can the subaltern speak वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो गायत्री चक्रवर्ती स्पिवैक के द्वारा यह एसे लिखा गया है, जो बहुत ही ज़्यादा famous critical and feminist critic है, <clears throat> वर्क है। नेक्स्ट है, Sea of Poppies has the theme of. Sea of Poppies जो अमिताभ घोष के द्वारा लिखा गया है उसका मेन थीम क्या है? तो उसका मेन थीम है माइग्रेशन एंड डिस्प्लेसमेंट। इस वर्क में माइग्रेशन मतलब एक जगह से दूसरे जगह हो जाना, जैसे कि असीमा और अशोक, इसमें जो मेन कैरेक्टर होते हैं वो अमेरिका चले जाते हैं, माइग्रेट हो जाते हैं और बहुत सारे इंडियन जो होते हैं वो माइग्रेट होके अमेरिका चले जाते हैं। तो उस पे बेस्ड थीम पे यह नॉवेल लिखा गया है अमिताभ घोष के द्वारा और इस वर्क के लिए इन्हें बुकर प्राइज के लिए शॉर्टलिस्टेड भी किया गया है, main Booker prize. Next है, in which year the theatre was closed in England. England में थिएटर कब क्लोज्ड किया गया? तो 1643, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट है। इस डेट में थिएटर को पुरिटन ओलिवर क्रॉमवेल, जो एक पुरिटन लीडर थे, उसके द्वारा 1642 में थिएटर को क्लोज कर दिया गया था और रीओपन कब किया गया? 1660 में, रेस्टोरेशन एज के साथ। नेक्स्ट है, which of the following works belong to Thomas Carlyle. Thomas Carlyle का कौन सा वर्क है इसमें? तो सार्टस रिसार्टस थॉमस कार्लाइल का है। नेक्स्ट है, who is the most notable figure in the Oxford movement originated in 1833? Oxford movement जो चर्च से रिलेटेड था, उसमें जो मेन फिगर था वो main and most notable figure है, जो मतलब मेन, वह कौन थे? तो हेनरी न्यूमैन थे। नेक्स्ट है, Pantheism is the best associated with which of the following poets? Pantheism किस पोइट से रिलेटेड है? तो विलियम वर्ड्सवर्थ से रिलेटेड है। और पैंथिज्म क्या होता है? Pantheism refers the belief that God exist in the all natural things is best associated with William Wordsworth, who is called the worshipper of nature. Means friends, pantheism मतलब जो नेचर के प्रति पुजारी हो, नेचर का पुजारी हो, उसे हम पैंथिज्म कहते हैं। तो नेचर का पुजारी कौन थे? William Wordsworth. नेक्स्ट क्वेश्चन है, in Chaucer the Canterbury Tales which tale deals with the two young Theban warrior? तो द नाइट्स टेल, जो वेरी फर्स्ट टेल है प्रोलॉग टू कैंटरबरी टेल्स का, इसमें दो नाइट्स होते हैं, आर्सिट और पेलामन, उसकी कहानी को बताया गया है। और friends, prologue to Canterbury Tales पे इंडिविजुअल टेल्स मैंने सारी प्लेलिस्ट बना रखा है, सारी वीडियो बना रखा है, तो आप चाहें तो वहाँ पे जाके इस चैनल पे जाके देख सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, name of the period of literature in which Wycherley, Congreve and Dryden develop comedy of manners. ये जो राइटर्स हैं विलियम वाइसरले, कॉन्ग्रीव, ड्राइडन, ये किस एज से बिलोंग करते हैं? तो ये रेस्टोरेशन एज से बिलोंग करते हैं और अपनी बहुत ही अच्छी अच्छी वर्क को भी रेस्टोरेशन एज में लिखा है। नेक्स्ट है, Wordsworth published lyrical ballad in collaboration with, मतलब लिरिकल बैलेड जो लिखा गया है वर्ड्सवर्थ के द्वारा वह किसके साथ, एक और किसके साथ लिखे हैं? तो एस टी कॉलरिज के साथ इन्होंने प्रीफेस लिरिकल बैलेड को लिखा 1798 में। लेकिन जब पूछा जाएगा प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड तो वो होगा 1800 में। Now we have next question, who among the following poet does not belong to the Victorian period? तो विक्टोरियन पीरियड में कौन सा राइटर इसमें बिलोंग नहीं करते हैं? तो थॉमस ग्रे ये बिलोंग नहीं करते हैं। लेकिन टेनिसन, ब्राउनिंग और Matthew Arnold most important figure है विक्टोरियन एज के। Next question, who wrote it is a strange but true for truth is always strange stranger than fiction. यह जो फ्रेज है वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो लॉर्ड बायरन के द्वारा अपने डॉन जियोन एक वर्ड वर्क लिखा है इन्होंने, इसमें यह फ्रेज को लिखा है इन्होंने। नेक्स्ट है, essay on criticism in verse was written by. Essay on criticism किसके द्वारा लिखा गया है? तो अलेक्जेंडर पॉप के द्वारा लिखा गया है और इसे पब्लिश किया गया 1711 में। नेक्स्ट है, और फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा हुआ है ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म, तो ऐसे यह नहीं समझिएगा, क्योंकि यह जो वर्क है वह है एक पोयम। यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए हम लोग भी कंफ्यूज हो सकते हैं कि ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म तो ऐसे होगा, लेकिन यह पोयम है पॉप का जो 1711 में पब्लिश किया गया। नेक्स्ट है, Coleridge deals with the allegory of sin, punishment and redemption in his poem. तो राइम ऑफ एंशिएंट मैरिनर जो प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स का सबसे फर्स्ट जो पोएम होता है वह होता है राइम ऑफ एंशिएंट मैरिनर। इसमें एस टी कॉलरिज ने सीन, पनिशमेंट, रिडम्पशन का कॉन्सेप्ट को दिया है।
नेक्स्ट है, which play of Shakespeare has a character named Banquo. Banquo नाम का कैरेक्टर किसमें हो, आता है इन चारों प्ले में? तो मैकबेथ में बैंको नाम का कैरेक्टर आता है। नेक्स्ट है, the advancement of learning is written by. तो ये लिखा गया है फ्रांसिस बेकन के द्वारा। नेक्स्ट है, which one of the following poem was not written by Wordsworth. इन चारों में से वर्ड्सवर्थ के द्वारा कौन सा पोयम नहीं लिखा गया है? तो लव फिलोसफी नहीं लिखा गया है। बाकी ये डेफोडिल, सॉलिटरी रिपर, टिंटर्न्स एबे ये सारे लिखे गए हैं। और यह जो लव फिलोसफी है वह पीबी शेली के द्वारा, मतलब पीबी शेली पर लिखा गया है, बाय ले हंट ने लिखा है इस पोएम को 1819 में और इसे पब्लिश किया है। नेक्स्ट है, एक्सपेरेनिज, expressionism was a revolt against. यह जो वर्ड है वह किसके अगेंस्ट था रिवॉल्ट? तो नेचुरलिज्म के अगेंस्ट यह रिवॉल्ट था। Who propounded the mimetic theory of art? Theory of mimetics Plato के द्वारा दिया गया है। इन्होंने प्लेटो ने ही मैमेटिक थ्योरी यानी कि नकल करने की थ्योरी को दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the mystery play based on. जो मिस्ट्री प्लेज है, जो सबसे पहले जो प्लेज आया था वह किस पे बेस्ड होता है? Mystery M triple M, mystery miracle and morality play. तो जो मिस्ट्री प्लेज है वो होता है बेस्ड ऑन बाइबल, और जो मिराकल जो होता है प्ले वो है, होता है बेस्ड ऑन सेंट, एंड जो मोरालिटी प्ले होता है वो मोरल लेसन पे बेस्ड होता है। तो यह इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं। We have next question, which one of the following works of Wordsworth is known for his theory of poetic diction. तो कौन सा वर्ड्सवर्थ का इसमें से वर्क है जो थ्योरी ऑफ पोइटिक डिक्शन के नाम से जाना जाता है? तो प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स 1798 जो थ्योरी ऑफ पोइटिक डिक्शन के नाम से जाना जाता है विलियम वर्ड्सवर्थ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, I am a part of that I have made, yet all experience is an arch where this glimpse that untravelled.
world whose margin fades forever and forever when I move. यह जो लाइन है वह टेनिसन के द्वारा दिया गया है। तो किस वर्क में दिया गया है, किस पोएम में? तो यूलिसिस पोएम में दिया गया है और इस पोएम को लिखा गया है 1833 में और पब्लिश किया गया 1842 में और यह जो पोएम है यह विक्टोरियन एज में लिखा गया है। नेक्स्ट है Duchess of Malfi is a tragic play by Duchess of Malfi जो एक ट्रेजिक प्ले है वह किसके द्वारा लिखा गया है? तो जॉन वेबस्टर के द्वारा लिखा गया है और जॉन वेबस्टर, वेबस्टर ट्रेजेडी प्ले के लिए फेमस है। नेक्स्ट है Who among the following has not written on the life of Rama means Lord Ram के बारे में इन चारों में से कौन से राइटर नहीं लिखे हैं? तो काल्हन ने ऐसे कोई भी वर्क नहीं लिखा है जो बेस्ड हो राम के लाइफ पे, लॉर्ड राम के लाइफ पे। नेक्स्ट है What is the biblical source for the theme of creation and the fall of man? जो यह वर्क है उसका थीम क्या है? तो इसका जो थीम है वह है the book of Genesis. The book of Genesis is the biblical source of the theme of creation and fall of man. Next है Which one of the following is a pastoral elegy written by John Milton? John Milton के द्वारा इनमें से कौन सा एक पेस्टोरल एलेजी लिखा गया है? तो लिसिडस पेस्टोरल एलेजी लिखा गया है और किसके डेथ पर? एडवर्ड किंग के डेथ पे लिखा गया है यह एलेजी। नेक्स्ट है Who is one of the university wits? Elizabethan time में यूनिवर्सिटी विट्स का जो रोल है वह बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यूनिवर्सिटी विट्स के राइटर्स ने डिफरेंट डिफरेंट वर्क को लिखा है, जिसमें से जो one of the head university wits हैं वो है क्रिस्टोफर मार्लो। तो इसमें जो ऑप्शन में से क्रिस्टोफर मार्लो एक यूनिवर्सिटी विट्स है। नेक्स्ट है Who is the author of Epistle to Doctor Arbuthnot? Epistle to Doctor Arbuthnot को किसने लिखा? तो अलेक्जेंडर पॉप ने लिखा और इसे कब लिखा गया? 1734 में और पब्लिश किया गया जनवरी 1735 में। और इसमें क्या लिखा गया है? तो इसमें एड्रेस किया गया है, address to Pope's friends John Arbuthnot to epistle is an apology in which Pope defended his work against the attack of his dictator. मतलब इसमें अलेक्जेंडर पॉप ने अपने फ्रेंड्स डॉक्टर अर्बथनॉट के बारे में लिखा है। नेक्स्ट है, who is at once the child of Renaissance and reformation. मतलब चाइल्ड ऑफ रिनाशा और रिफॉर्मेशन इन चारों में से किसे कह, कहते हैं? तो जॉन मिल्टन को child of Renaissance and reformation कहा जाता है। और इसने, इन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे वर्क को लिखा है, जैसे ऑन his blindness, जब ये अंधे हो गए थे, लिसिडस, कॉमर्स एटसेट्रा। नेक्स्ट है the term diction signifies. Diction का मतलब क्या होता है? डिक्शन का मतलब होता है जो हम वर्ड को चूज करते हैं, अरेंज करते हैं, तो choice and arrangement of words को ही डिक्शन बोला जाता है। नेक्स्ट है Eric Blair is the original name of which of the following writers. Eric Blair original name इन चारों में से किनका नाम था? तो जॉर्ज ऑरवेल का नाम था एरिक ब्लेयर। नेक्स्ट है all animals are equal but some animals are more equal than others is quoted appear in which novel. यह जो लाइन है वह किस नॉवेल में अपीयर हुआ है? तो एनिमल फार्म में यह लाइन अपीयर हुआ है और एनिमल फार्म जॉर्ज ऑरवेल, जिनका पूरा नाम है, ओरिजिनल नाम है एरिक ब्लेयर, उनके द्वारा यह लिखा गया है वर्क। नेक्स्ट है Hemingway, Ernest Hemingway quote her Santiago appears in. मतलब सैंटियागो जो करेक्टर है वह किस वर्क में अपीयर होता है? तो old and the, the old man and the sea में या सैंटियागो है जो अपीयर होता है। और इस वर्क को, इस नॉवेल के लिए इन्हें पुलित्जर प्राइज भी मिल चुका है, सॉरी नोबेल प्राइज भी मिल चुका है अर्नेस्ट हेमिंगवे को। नेक्स्ट है what does the term prosody signify. Prosody का मीन्स क्या होता है? तो सिस्टमेटिक स्टडी ऑफ वर्सिफिकेशन ही पैरासोडी कहलाता है।
नेक्स्ट है, who is the author of Utopia? Utopia का ऑथर कौन है? तो थॉमस मोर ने यूटोपिया को लिखा था और इसे पब्लिश फिफ्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन में कराया। और यूटोपिया का मीन्स होता है कि जहाँ सब कुछ अच्छा हो, कुछ भी खराब ना हो। नेक्स्ट है, authorised version of Bible, Kings James Bible authorised version कब लिखा गया? तो 1611 में लिखा गया। और यह जो क्वेश्चन है वह बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हर बार हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। Which one of the following is a famous work of Longinus? Longinus के द्वारा कौन सा वर्क इन चारों में से लिखा गया है? तो ऑन द सबलाइम। इन्होंने 5 सब्लिमिटी सोर्स को दिया है, जिसमें से फ-, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्लिमिटी है वह ग्रैंडियर थॉट है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to which school do John Donne, George Herbert and Andrew Marvell belongs to? ये जो तीनों राइटर है वो कौन सा स्कूल से बिलोंग करते हैं? तो मेटाफिजिकल पोइट से। फ्रेंड्स, मैंने इस चैनल पे School of Poets जैसे कि Georgian poet, Celtic revival poets, metaphysical और प्री रेफेलाइट एटसेट्रा सारे राइटर्स को मैंने कवर रख चुका, कर चुका है और उस पर प्लेलिस्ट भी बना रखा है। और हमेशा इनसे क्वेश्चन आते हैं School of Poets सीरीज से, तो अगर आप देखना चाहते हैं तो इस सीरीज को ज़रूर से देख ले फ्रेंड्स, क्योंकि यह सीरीज बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मैंने एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Spectator was a joint enterprises of this two author. मतलब द स्पेक्टेटर है पीरियोडिकल, वह किन दो राइटर्स के द्वारा लिखा गया है? तो स्टील एंड एडिशन के द्वारा 1711 में लिखा गया है यह पीरियोडिकल। और नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, when you are old was written by. यह जो पोएम है यह किसके द्वारा लिखा गया है? तो डब्ल्यू बी it's के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट है, who is the protagonist in Raja Rao novels Kanthapura. Kanthapura में कौन सा, अ, कैरेक्टर इन चारों में से प्रोटागोनिस्ट होता है? तो मूर्ति है वह प्रोटागोनिस्ट होता है और कांथापुरा 1938 में लिखा गया है मुल्क रा, राजा राव के द्वारा। नेक्स्ट है, the term eco criticism was first used by. Eco criticism first use किसके द्वारा किया गया इन चारों में से? तो विलियम रुकर्ट के द्वारा इको क्रिटिसिज्म को फर्स्ट बार यूज किया गया था।
नेक्स्ट है, dissociation of sensibility was introduced into literary criticism by T S Eliot in his essay on. मतलब डिसोसिएशन ऑफ सेंसिबिलिटी किस वर्क में टी एस इलियट ने यूज किया था? तो मेटाफिजिकल पोइट्स में इन्होंने यह टर्म को दिया था। और फ्रेंड्स, ये मेटाफिजिकल पोइट्स पहले फेमस नहीं थे, लेकिन जब टी एस इलियट ने यह ऐसे लिखा मेटाफिजिकल पोइट्स, उसके बाद से ये जो ग्रुप है वह बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गए। नेक्स्ट है, which one of the following novels deal with the story of Indian partition. इन चारों में से कौन सा नॉवेल है जो इंडियन पार्टीशन के स्टोरी को डील करता है? तो आज़ादी जो नॉवेल है जो लिखा गया है चमन नहल के द्वारा, ये नॉवेल इंडियन पार्टीशन जब हुआ था उसको डील करता है और इस नॉवेल को 1975 में पब्लिश किया गया और इनके जो राइटर हैं वो है चमन नहल। नेक्स्ट है, which British playwright wrote a play based on two minor characters in Hamlet called Rosencrantz and Guildenstern? तो टॉम स्टोपर्ट ने इन दोनों कैरेक्टर पे बेस्ड एक वर्क को इन्होंने लिखा है जो एक ट्रेजिक कॉमेडी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, what is the title of Wordsworth autobiographical poem related to his childhood? तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो पूछा गया है क्वेश्चन कि वर्ड्सवर्थ ने किस वर्क में अपने चाइल्डहुड स्टोरी को एक ऑटोबायोग्राफिकल के तरह से लिखा है एक वर्क में, तो इसका आंसर होगा द प्रील्यूड। इसमें इन्होंने अपने जीवन के बारे में बताया है, लेकिन इसका आंसर दिया गया है ए, जो कि गलत है फ्रेंड्स। आपको कौन सा आंसर सही लगता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएँ फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीट जनरेशन। बीट जनरेशन क्या है? तो a group of non conformist author of the emerge in America in 1915 50। America में एक ग्रुप इमर्ज हुआ था जो बीट जनरेशन पे बेस्ड था। फ्रेंड्स मैंने बीट जनरेशन पे भी वीडियो बना रखा है, उसकी एक सीरीज के प्लेलिस्ट बना रखा है, तो आप वह सीरीज को ज़रूर से देख लें, क्योंकि देखिए मेटाफिजिकल पोइट से आ ही गया, बीट जनरेशन से आ ही गया, और नेक्स्ट एग्जाम में हो सके या फिर कई एग्जाम में आए हैं कि बीट जनरेशन के राइटर्स मतलब पोइट्स कौन-कौन से हैं, राइटर कौन-कौन से हैं, तो आपको वहाँ पे छांटना होगा। तो इसलिए वह सीरीज को ज़रूर से देख लें, इस चैनल पे पड़ा हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the mother is a well known work of. The mother किसके द्वारा लिखा गया? तो श्री अरोबिंदो के द्वारा यह बुक को लिखा गया है सिक्स चैप्टर में और 1927 में लिखा गया है इस वर्क को। नेक्स्ट है, Milton was the Milton was of the devil's party without knowing it, who said this. यह जो फ्रेज है वह किसके द्वारा बोला गया है? तो विलियम ब्लेक के द्वारा यह फ्रेज लिखा गया है, मतलब बोला गया है। नेक्स्ट है, which school of English poets does Richard Crashaw belongs to. देखिए फिर से क्वेश्चन आ गया, तीन बार यह क्वेश्चन आ चुका है स्कूल ऑफ पोइट्स से। Metaphysical poet Richard Crashaw belong करते हैं। तो यह सीरीज देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इनसे तीन बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है, she dwells with beauty, beauty that must die. यह जो फ्रेज है यह किसके द्वारा बोला गया है? तो यह जो फ्रेज है वह जॉन किट्स के द्वारा बोला गया है। कौन सा पोएम में बोला गया है? तो ऑड ऑन मेलंकली में यह फ्रेज को बोला गया है जॉन किट्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the play Saint John was written by. Saint John किसके द्वारा लिखा गया है? तो जी बी शॉ के द्वारा लिखा गया है इस प्ले को। नेक्स्ट है, the playboy of western world was written by. तो जे एम सिंज के द्वारा यह वर्क को लिखा गया है और यह एक थ्री एक्ट प्ले है और इसे परफॉर्म किया गया था एबे थिएटर डबलिन में। कब? 26 जनवरी 1907 में फ्रेंड्स। नेक्स्ट है, the lady of Shalott was written by. तो अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन के द्वारा यह जो लेडी ऑफ सैलोट है, जो एक लिरिकल बैलेड है, उसे लिखा गया था। नेक्स्ट है, Jacques Derrida is the originator of a mode of reading known as. मतलब जैक्स डेरिडा किससे रिलेटेड हैं? तो डीकंस्ट्रक्शन से ये रिलेटेड हैं। नेक्स्ट है, the term grammatology which denotes a general science of writing was used by. Grammatology किसके द्वारा लिखा गया है? मतलब general science of writing denote करता है, तो जैक्स डेरिडा। डीकंस्ट्रक्शन साथ ग्रामेटोलॉजी।
और जो यह ग्रामेटो ग्रामेटोलॉजी टर्म है वह डिनोट्स करता है general science of writing was used by Jacques Derrida, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया था। नेक्स्ट है the term cultural materialism is first associated with. जो यह टर्म है कल्चरल मटेरियलिज्म यह किससे रिलेटेड है? तो राय रायमंड विलियम से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, what was the tragic flaw in the character of Macbeth? Macbeth में मैकबेथ के साथ ट्रेजिक फ्लो क्या होता है? तो ओवर एम्बिशन। मैकबेथ जो कैरेक्टर होता है प्रोटागोनिस्ट, वह बहुत ही ज़्यादा ओवर एम्बिशियस मैन होता है, बहुत ही ज़्यादा इसके एम्बिशियस होते हैं, जिसके कारण इसका डाउनफॉल हो जाता है। तो इसका आंसर होगा ओवर एम्बिशन। नेक्स्ट है who said God is in his heaven and all is right with the world. यह जो लाइन है वह किसके द्वारा बोला गया है? तो रॉबर्ट ब्राउनिंग के द्वारा यह लाइन बोला गया है। और इस, इस लाइन को किस वर्क में लिखा गया है? तो पीपा पासेस। और इस पीपा पासेस रॉबर्ट ब्राउनिंग ने 1841 में पब्लिश करवाया था। नेक्स्ट है who is the author of this line in vain your bangles cast charm circle at my at my feet I am Abaku calling for the first and the repeated time. यह जो लाइन है वह किसके द्वारा बोला गया है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक हिंट है अबाकू, तो यह हॉल सोइंका होगा। हॉल सोइंका के द्वारा यह लाइन बोला गया है। और यह जो हॉल सोइंका है वह एक नाइजीरियन प्लेराइट थे। नेक्स्ट है the play Murder at the Prior's Meeting with meeting which evokes the title of Eliot's mother in Murder in Cathedral has been written by. मतलब फ्रेंड्स यह जो प्ले है the play Murder at Prior's Meeting with meeting, इसमें जो ये राइटर हैं Lakhan Dev, Murder in the Cathedral जो टी एस इलियट के द्वारा लिखा गया है उनसे ये टाइटल लिए हैं। नेक्स्ट है what does Wessex signify. Wessex का सिग्निफाई क्या है, मतलब वेसेक्स मतलब क्या है? तो यह एक रीजनल प्लेस था जहाँ पे बेस्ट मतलब सेटिंग एक होता है ना सेटिंग किसी भी वर्क का, तो वेसेक्स एक सेटिंग था। Thomas Hardy, Thomas Hardy Wessex पे बेस्ड ही अपने वर्क को लिखते थे।
नेक्स्ट है, which one of the following books of Pandit Jawaharlal Nehru is the exquisite projection of his sympathy with Indian tradition. तो इनमें से कौन सा बुक पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखा गया है जो उन्होंने, जिसमें उन्होंने इंडिया ट्रेडिशन पे सिंपैथी को दिखाया है? तो इसका आंसर होगा द डिस्कवरी ऑफ इंडिया। इस बुक में इन्होंने इंडिया पे सिंपैथी दिखाया है। नेक्स्ट है, which author argued that symbols evoke the great mind and great memory. तो डब्ल्यू बी ईट्स ने यह जो लाइन है वह इवोक किया है। नेक्स्ट है, select the book which is not authored by Shashi Deshpande. इन चारों में से कौन सा बुक शशि देशपांडे के द्वारा ऑथर्ड नहीं किया गया है? तो द लॉन्ग साइलेंस इन्होंने लिखा है, small remedies, the binding vine, ये सब लिखा है, लेकिन अग्निगर्भा नहीं लिखा है। Friends, all women Indian writers पे मैंने एक वीडियो बना रखा है, लगभग आधे घंटे के होंगे या फिर उससे अधिक होंगे, पौने घंटे का। उस पर मैंने इंडिया के जो most important women Indian writer है, उनके वर्क है, उनके जीवन के बारे में मैंने इंडिविजुअली उस वीडियो में बना रखा है। इस चैनल पे पड़ा हुआ है, तो आप चाहें तो वहाँ पे देख ले, क्योंकि इससे क्वेश्चन बनते हैं जैसा कि आपने यहाँ पे देखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, Gurung literature is the genre of literature that has emerged in. जो गुरुंग लिटरेचर है एक जॉनरा है, वह कहाँ से इमर्ज्ड हुआ है? तो ऑस्ट्रेलिया से या गुरुंग जॉनरा लिटरेचर इमर्ज्ड हुआ है। नेक्स्ट है, the hundred years wars was fought between England and. Friends, history of English literature में आपने पढ़ा होगा कि हंड्रेड ईयर्स वार्स होता है वह किसके किसके बीच में होता है? तो इंग्लैंड एंड फ्रांस के बीच में यह बैटल होता है और थर्टीन थर्टी सेवन से लेकर फोर्टीन फिफ्टी थ्री के बीच में होता है। इवन या वन वन सिक्स ईयर का बैटल होता है, लेकिन इसे नाम दिया गया है hundred years wars. Sue Bridehead, a character created by Thomas Hardy, figure in. जो यह सुई ब्राइडहेड है वह कैरेक्टर थॉमस हार्डी के किस वर्क में है? तो जूड द ऑब्सक्योर जो लास्ट नॉवेल है थॉमस हार्डी का, उसमें यह कैरेक्टर है और इस वर्क को जूड द ऑब्सक्योर को पब्लिश किया गया है 1845 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, which of the following essay by Virginia Woolf is on feminism? Virginia Woolf के इन चारों में से कौन से वर्क है जिसमें फेमिनिज्म के बारे में बताया है? तो a room of one's own, इसमें इन्होंने फेमिनिज्म के बारे में बताया गया है, बताई है। और इसमें वर्जीनिया वुल्फ ने शेक्सपियर के इमेजिनरी बहन को, सिस्टर को, जूडिथ शेक्सपियर को भी एग्जाम्पल दिया है। और इस वर्क में इन्होंने बताया है इस ऐसे में कि अगर वीमेन को एक खाली कमरा मिल जाए तो वह बहुत ही ज़्यादा अपनी लिखाई करेगी और आगे तरक्की करेगी। नेक्स्ट है, who first use the phrase a stream of consciousness in the book Principles of Psychology? मतलब जो यह फ्रेज है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस वह किसने क्वाइन किया, मतलब फर्स्ट यूज किया? तो विलियम जेम्स ने, जो जेम्स जॉयस के ब्रदर थे, इन्होंने अपनी एक बुक प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी में जो 1890 में आया था यह बुक, इसमें इन्होंने यह टर्म को दिया था, फर्स्ट बार यूज किया था। Who is the author of famous book The Bluest Eyes? The Bluest Eye का ऑथर कौन है? तो टोनी मॉरिसन। टोनी मॉरिसन का one of the best most favourite या बुक है। और जो टोनी मॉरिसन है वह अमेरिकन ऑथर थी और इस वर्क को टोनी मॉरिसन ने 1970 में पब्लिश किया। नेक्स्ट है, in the novel of Sons and Lovers D H Lawrence himself is represented by. Sons and Lover जो डी एच लॉरेंस के द्वारा लिखा गया, जो एक मॉडर्न राइटर हैं, इसमें खुद को डी एच लॉरेंस खुद को क्या रिप्रेजेंट किए, कौन से कैरेक्टर से? तो पॉल मॉरेल के द्वारा खुद को रिप्रेजेंट किए हैं। नेक्स्ट है, what was the name of poetess who was married to Ted Hughes? Ted Hughes के साथ इन चारों में से कौन से पोइट्स ने मैरिज किया था? तो सिल्विया प्लाथ जो एक अमेरिकन कॉन्फेशनल पोइट है, इन्होंने टेड ह्यूज के साथ मैरिज किया था। नेक्स्ट है, noun, verb, adjective, adverb etcetera are components of. तो ये फिगर ऑफ स्पीच नहीं होंगे, पार्ट्स ऑफ स्पीच होंगे। पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर ये सारे आते हैं और मेटाफर, सिमली, एंजाइमेंट एटसेट्रा ये सारे आ जाएंगे फिगर ऑफ स्पीच में।
नेक्स्ट है, who among the following writers does not subscribe to the idea of existentialism? इनमें चारों में से कौन से राइटर हैं जो एग्जिस्टेंशियलिज्म जो एक आइडिया है उसको सब्सक्राइब नहीं करते, उसको फॉलो नहीं करते हैं? तो एजी गार्डिनर के द्वारा यह आइडिया को फॉलो नहीं किया जाता है। फोनेटिक्स डील्स विथ, तो फोनेटिक्स डील्स करता है साउंड से, मतलब बोलने से। फोनेटिक्स सुनने में ही लग रहा है तो यह स्पीच साउंड से डील करता है। नेक्स्ट है, who has written the play a street car name Desire? यह जो प्ले है यह किसके द्वारा लिखा गया है? तो टेनिसन विलियम जो एक अमेरिकन राइटर थे उनके द्वारा यह वर्क को लिखा गया है। नेक्स्ट है, who wrote the novel English August and Indian story? तो उपमन्यु चटर्जी के द्वारा यह जो नॉवेल है इंग्लिश अगस्त इसको लिखा गया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, what was the first Australian to be awarded Nobel prize in literature? मतलब ऑस्ट्रेलिया में सबसे पहले नोबेल प्राइज कौन से ऑस्ट्रेलियन राइटर को अवार्ड किया गया था? तो पैट्रिक वाइट को सबसे पहले नोबेल प्राइज दिया गया था। नेक्स्ट है, और कब दिया गया था? 1973 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, which Bhakti poets poem were translated into English by Rabindranath Tagore? तो कौन सा भक्ति पोइट्स का मतलब भक्ति कवि का पोयम है जिसे रविंद्रनाथ के टैगोर के द्वारा इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया गया था? तो कबीर दास का जो पोयम है उसे इंग्लिश लैंग्वेज में रविंद्रनाथ टैगोर ने पब्लिश किया था, मतलब ट्रांसलेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of Final Solution and other plays? Final Solution का जो राइटर है वो कौन है? तो महेश दत्तानी के द्वारा फाइनल सॉल्यूशन लिखा गया है। नेक्स्ट है, Samuel Langhorne Clemens is the real name of. तो यह जो लंबा सा नाम है वह किनका है? तो मार्क ट्वेन। मार्क ट्वेन को अपना जो यह मिडिल या जो लॉन्ग नेम था वह पसंद नहीं था, इसलिए उन्होंने मार्क ट्वेन शॉर्ट नेम रखा था। नेक्स्ट है, Gora by Rabindranath Tagore is an. तो गोरा क्या है? एक नॉवेल जॉनरा है जो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट है, the theoretical concept of ideological state apparatus was propounded by. Ideological state apparatus यह जो कॉन्सेप्ट है वह किसके द्वारा दिया गया है? तो लुइस प्यारे अल्थुसर के द्वारा यह दिया गया है और यह जो लुइस अल्थुसर हैं वह एक फ्रेंच मार्क्सिस्ट फिलोसोफर हैं। नेक्स्ट है friends, the curfew tolls the knell of parting day in which poem of Thomas Gray the quoted line occurs. यह जो लाइन है वह थॉमस ग्रे के कौन से पोएम में अकर हुआ है? तो elegy written in country churchyard जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है और इसके लाइन हमेशा पूछे जाते हैं, इस पोएम में इन्होंने यह लाइन को कोट किया है, मतलब लिखा से लिया है। A K Ramanujan has constantly translated from. A K Ramanujan ने तमिल एंड कन्नड़ा से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है। ये पॉइंट आप बहुत अच्छे से याद रखें, तमिल और कन्नड़ा से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है ए के रामानुजन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, T S Eliot the Waste Land conclude which with a phrase from which language. मतलब जो टी एस इलियट का जो वेस्टलैंड है जो 1922 में आया, उसका लास्ट लाइन कौन सा लैंग्वेज से समाप्त होता है? तो संस्कृत से। कौन सा वर्ड से? दत्त दया, दयाधम दत्ता दमाद, सॉरी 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 सॉरी। जो लास्ट फ्रेज है फ्रेंड्स वह है शांति शांति शांति। सॉरी फ्रेंड्स, बीच में मैं अटक गई थी, लेकिन कोई बात नहीं, चलिए शुरू करते हैं। चार्ल्स लैम्ब बिलोंग्स टू, तो चार्ल्स लैम्ब है वह रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट है who wrote the famous book Modern Painters. Modern Painters इनमें से किसके द्वारा लिखा गया है? तो जॉन रस्किन के द्वारा यह पोएम को लिखा गया है। नेक्स्ट है T S Eliot the Waste Land was dedicated to. The Waste Land है वह किसको डेडिकेट किए हैं टी एस इलियट ने? तो एजरा पाउंड को, क्योंकि एजरा पाउंड इनके गुरु थे और इन्हों इन्होंने मतलब एजरा पाउंड को ही इन्होंने यह पोएम को डेडिकेट किया है। नेक्स्ट है English tragedy followed the model provided by. तो जो इंग्लिश ट्रेजेडी है वह कौन सा मॉडल से आया है? तो सेनेका पैटर्न से इंग्लिश ट्रेजेडी आया है। नेक्स्ट है friends, from whom do we get the phrase negative capability. तो जॉन मिल, जॉन कीट्स के द्वारा यह टर्म नेगेटिव कैपेबिलिटी आया है। नेक्स्ट है which of the following books was translated into English by Wycliffe. तो बाइबल को वाइक्लिफ ने इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया था, जो उस समय ट्रांसलेशन करना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट था, लेकिन विलियम वाइक्लिफ ने बाइबल को ट्रांसलेट किया इंग्लिश लैंग्वेज में।
The attribute for which of the romantic poems are known for is. मतलब रोमांटिक पोएम में क्या क्वालिटी रहती थी किसी भी पोएम का, तो उसमें भर भर के लिरिकल क्वालिटी रहती थी रोमांटिक एज के पोएम में। Who was Ulysses? तो यूलिसिस कौन था? तो वह किंग ऑफ इथाका, मतलब कि इथाका का किंग था यूलिसिस। नेक्स्ट है the line I am not Prince Hamlet nor was meant to be is taken from which poem of T S Eliot. तो टी एस इलियट ने the love song of J Alfred Prufrock लिखा, जो बहुत ही अच्छी पोएम है। इसमें यह लाइन को लिखा है कि I am not Prince Hamlet not was meant to be, यह लाइन को लिखा है। और फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, Vikram Seth has written a novel in verse in title. Vikram Seth ने कौन सा नॉवेल लिखा है इसमें? तो गोल्डन गेट को इन्होंने लिखा है। और फ्रेंड्स विक्रम सेठ है वह एक मेटाफिजिकल पोइट से घर लेके उसे फिर से रिनॉल्ड करवा के उस घर में यह विक्रम सेठ रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, a grammarian funerals was written by. तो ये रॉबर्ट ब्राउनिंग के द्वारा यह जो ग्रामेरियन फ्यूनरल्स है जो ड्रामेटिक मोनोलॉग में लिखा गया है उसे लिखा था रॉबर्ट ब्राउनिंग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when did the movement poetry come into existence. तो मूवमेंट पोएट्री कब आया? तो आफ्टर 1942 में आया। फ्रेंड्स मैंने मूवमेंट पोइट पे भी एंग्री यंग मैन कॉन्सेप्ट पे भी वीडियो बना रखा है School of Poets की सीरीज पे, तो वह सीरीज अगर आप देखना चाहते हैं तो ज़रूर से देखें, इस वीडियो के चैनल पे पड़े हुए हैं फ्रेंड्स, तो ज़रूर से देख ले फ्रेंड्स। नेक्स्ट है, who wrote the novel Kangaroo. Kangaroo किसने लिखा है? तो डी एच लॉरेंस के द्वारा यह जो नॉवेल है कंगारू वह लिखा गया है 1923 में, और यह जो कंगारू नॉवेल है वह ऑस्ट्रेलिया में सेट है, मतलब इसका सेटिंग ऑस्ट्रेलिया में है। Sohrab, Sohrab and Rustum was Matthew Arnold is inspired by. तो सोहराब नामा से यह जो नरेटिव पोएम है इंस्पायर्ड है, जो मैथ्यू आर्नल्ड के द्वारा लिखा गया है, और इस पोएम को 1832 में पब्लिश कराया गया। Which of the following book is written by Edward Said. तो एडवर्ड सेड के द्वारा लिखा गया है ओरिएंटलिज्म 1978 में।
जो बहुत ही ज़्यादा फेमस बुक है। ईस्टर्न एंड वेस्टर्न कल्चर के बारे में इसमें बताया गया है। नेक्स्ट है, which of the following is not written by Arun Joshi. तो इन चारों में से अरुण जोशी के द्वारा कौन सा वर्क नहीं लिखा गया है? तो कॉम्बैट ऑफ शैडो यह अरुण जोशी के द्वारा नहीं लिखा गया है। नेक्स्ट है, who has written the poem to his coy mistress. तो to his coy mistress Andrew Marvell के द्वारा लिखा गया है, जो एक मेटाफिजिकल पोइट है। फ्रेंड्स, इस पोएम में टू his कोई मिस्ट्रेस में एंड्रयू मार्वल ने एक टर्म कार्पेडियम का यूज किया था, जिसका मतलब होता है सीज द। और फ्रेंड्स, यह जो पोएम है वह बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो आप ज़रूर से पढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, the first folio edition of Shakespeare plays was written, was printed in. Shakespeare ने, विलियम शेक्सपियर ने दो फोलियो, तीन फोलियो को इंट्रोड्यूस किया था अपने वर्क को, उसमें पब्लिश करवाया था। पहला फर्स्ट फोलियो जो 1623 में आया, दूसरा है 1632 में जो सेकंड फोलियो के नाम से जाना जाता है, और एक तीसरा है फॉल्स फोलियो, उसमें भी, अ, इन्होंने वर्क को पब्लिश कराया था। सो फ्रेंड्स, इसमें जो क्वेश्चन पूछ रहा है कि फर्स्ट फोलियो कब आया था, तो 1623 में फर्स्ट फोलियो विलियम शेक्सपियर का आया था। नेक्स्ट है, which was the period when doctor Samuel Johnson was at the work on the dictionary. Samuel Johnson के द्वारा जो डिक्शनरी लिखा गया था वह कब से कब लिखा गया था? तो वह लिखा गया था 1746 से लेकर 1755 के बीच में, और इस डिक्शनरी को पब्लिश कराया गया था 1755 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, the rhyme of rhyme royal is used in. तो इन चारों वर्क्स में से किसमें राइम रॉयल को यूज किया गया था? तो प्रोलॉग टू कैंटरबरी टेल्स जो चौसर के द्वारा लिखा गया है, इसमें इन्होंने राइम रॉयल का यूज किया था। नेक्स्ट है, who is the author of the play waiting for Godot. Waiting for Godot का जो राइटर हैं, ऑथर है, वो कौन है? तो सैमुअल बेकेट। सैमुअल बेकेट ने वेटिंग ऑफ गोडोट को लिखा था और इसमें जो कैरेक्टर है वह है वाल्डिमिर, जो डीडी के नाम से जाना जाता है, और एस्ट्रागोन जो गोगो के नाम से जाना जाता है। तो मेन दो कैरेक्टर हैं और टोटल चार कैरेक्टर है इसमें।
नेक्स्ट है, who has written Survival the celebrated commentary on Canadian literature. तो मार्गरेट एटवुड जब कनाडा से बिलोंग करती थी, उन्होंने कैनेडियन लिटरेचर को लिखा है। नेक्स्ट है, और फ्रेंड्स ये जो मार्गरेट एटवुड है और एक मार्गरेट लॉरेंस है जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट कैनेडियन राइटर है, उन पे मैंने इनके वर्क, उनके जन्म, कहाँ जन्म ली थी, कब से कब टाइम पीरियड, उनको बहुत ही अच्छे से मैंने इंडिविजुअली दोनों पे वीडियो बना रखा है इसी चैनल पे, तो आप चाहें तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं, क्योंकि इनके वर्क को मैंने एग्जाम में, वेरियस एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The one which is not a famous twentieth century novel. तो ट्वेंटियथ सेंचुरी में इनमें से कौन सा नॉवेल नहीं है? तो द तालिसमैन, ये जो नॉवेल है वह ट्वेंटियथ सेंचुरी का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, who is the writer of American novel Grapes of Wrath. तो ग्रेप्स ऑफ वर्थ किसके द्वारा लिखा गया है, जो एक अमेरिकन नॉवेल है, तो यह जो लिखा गया है वह है स्टीनबेक के द्वारा लिखा गया है। जॉन स्टीनबेक ने इस वर्क को लिखा, लिखा है और इसे 1939 में पब्लिश किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, mark the Anglo Saxon period in English literature. English history में एंग्लो सैक्सन का पीरियड कब से कब था? तो 450 से लेकर 1066 एडी तक एंग्लो सैक्सन पीरियड चला था। नेक्स्ट है Sidney Arcadia is, is an. तो सिडनी के द्वारा जो आर्केडिया है वह क्या है? तो वह एक प्रोज रोमांस है। फिलिप सिडनी ने अपनी बहन के लिए यह बुक को लिखा था, लेकिन जब फिलिप सिडनी की बहन अपने अनुसार शादी कर ली तो फिलिप सिडनी ने इस बुक को जला दिया, लेकिन इनकी बहन ने फिर से इस वर्क को लिखा और आगे कंटिन्यू किया। तो यह एक प्रोज रोमांस है जो फिलिप सिडनी के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट है, how many pilgrims were there in the Canterbury Tales. तो कितने पिलग्रिम्स थे? तो 31 पिलग्रिम्स थे इस प्रोलॉग टू कैंटरबरी टेल्स में। और प्रोलॉग टू कैंटरबरी टेल्स को मैंने बहुत ही अच्छे से इस चैनल पे ब-, ब-, बता रखा है, तो आप चाहें तो देख सकते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट है, what does the term cacophony means. Cacophony means क्या होता है? तो हार्श एंड रफ, मतलब जो बहुत ही ज़्यादा रफ साउंड होता है उसे कोकोफोनी कहते हैं। फ्रेंड्स Literary Terms पे कोकोफोनी epic etcetera जितने भी Literary Terms होते हैं उस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है और उसका प्लेलिस्ट भी बना रखा है, तो आप चाहें तो वहाँ पे जाके सारे Literary Terms को कवर कर सकते हैं, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि कितने सारे क्वेश्चन, अ, बनते हैं, अ, Literary Terms से भी। नेक्स्ट है, who is the writer of the book Practical Criticism which is a teaching manual for the study of poetry. Friends, practical criticism किसके द्वारा लिखा गया है? तो आई ए रिचर्ड्स के द्वारा, जो एक न्यू क्रिटिसिज्म थे, इस वर्क को लिखा था, अ, इस वर्क को लिखा था 1920 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, which one of the following is not an epistolary novel. मतलब जिस जोनरा में, जिस नॉवेल में, अ, एपिस्टोलरी नॉवेल, नॉवेल का एक जोनरा है जिसमें एक राइटर दूसरे राइटर से बात लेटर के जरिए करते हैं, तो इनमें से कौन सा नहीं है? तो हार्ट ऑफ डार्कनेस जो जोसेफ कॉर्नेट के द्वारा लिखा गया है, यह एपिस्टोलरी नॉवेल नहीं है। नेक्स्ट है, who has written the poem poor women in a city church. इस पोएम को किसने लिखा है? तो सीमस हैनी ने इस पोएम को लिखा है और इसे पब्लिश किया है 1966 में। नेक्स्ट है, which of the following is called the Magna Carta of romanticism. मतलब इस सारे वर्क्स में से किस वर्क्स को मैग्ना कार्टा रोमांटिसिज्म को कहते र-, कहते हैं, मतलब रोमांटिक्स एज का मैग्ना कार्टा कौन सा वर्क है? तो लिरिकल बैलेड जो एस टी कॉलरिज और विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा कोलैबोरेशन वर्क में लिखा गया था नाइनटीन सेवनटीन नाइनटी एट में। नेक्स्ट है, Willy Loman is the protagonist of which of the following plays. तो डेथ ऑफ सेल्समैन जो 1949 में लिखा गया था, इसे इस वर्क में विली लोमैन एक प्रोटागोनिस्ट होते हैं जो फादर का रोल किए होते हैं। नेक्स्ट है, which is not essentially a skill in English language teaching. मतलब इन चारों में से कौन सा इसेंशियल नहीं है इंग्लिश लैंग्वेज सीखने के लिए, कौन सा स्किल नहीं है इसेंशियल? तो स्केलिंग, स्केलिंग ज़रूरत नहीं है इंग्लिश लैंग्वेज सीखने के लिए। नेक्स्ट है, to ask a student to read poem means to test this skill, यह एक कॉम्प्रीहेंशन है। नेक्स्ट है, फ्रेंड्स, मतलब इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि अगर आप एक स्टूडेंट को किसी पोएम को पढ़ने बोलते हैं तो वह, तो आप उस स्टूडेंट का कौन सा स्किल को परखते हैं, तो उसका कॉम्प्रिहेंशन कैसा है उस स्टूडेंट का, उसको आप परखते हैं। नेक्स्ट है which of the following is not a novel by Rohinton Mistry. इन चारों में से रोहिंटन मिस्त्री के द्वारा कौन सा नॉवेल नहीं लिखा गया है? तो सच ए लॉन्ग जर्नी लिखा गया है, फैमिली मैटर लिखा गया है, फाइन बैलेंस भी लिखा गया है, स्टोरी ऑफ फिरोजाबाद भी लिखा गया है जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है इनका नॉवेल, लेकिन द विक्टिम नहीं लिखा गया है इनके द्वारा। नेक्स्ट है which of this poem is not written in dramatic monologue. Dramatic monologue में फ्रेंड्स एक स्पीकर होता है, केवल वही बोलता है और जो लिसनर होता है केवल सुनता है, कोई भी रिप्लाई नहीं देता, उसे ड्रामेटिक मोनोलॉग कहते हैं। तो जो मॉर्टेटी ऑथर है वह एक ड्रामेटिक मोनोलॉग नहीं है। बाकी Ulysses, the last night together Browning के द्वारा, इवलियान हॉप, ये सारे ड्रामेटिक मोनोलॉग है। नेक्स्ट है friends, which of John Donne works is written on the life of Antony and Cleopatra. तो ऑल फॉर लव जो विलियम शेक्सपियर के द्वारा भी लिखा गया है, जिसका नाम है एन, एंटोनी एंड क्लियोपेट्रा। मतलब फ्रेंड्स जॉन डन, मतलब फ्रेंड्स विलियम शेक्सपियर ने एक वर्क लिखा था एंटोनी एंड क्लियोपेट्रा, इस पे बेस्ड जॉन ड्राइडन ने एक वर्क लिखा है जिसका नाम है ऑल फॉर लव। यही क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है this is considered to be the first play of Shakespeare by General Constant. इनमें से फर्स्ट प्ले शेक्सपियर का कौन सा है? तो Henry sixth part one Shakespeare का कंसिडर किया जाता है फर्स्ट प्ले में। God of a small thing by Arundhati Roy has following character. तो इसमें ममान, ममाची जो एक है वह एक कैरेक्टर होती है गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स में। नेक्स्ट है the Twelfth Night in the Faerie Queene represent. तो जो ट्वेल्व नाइट है, जो एक कैरेक्टर है फेरी क्वीन में, वह क्या रिप्रेजेंट करता है? तो वह रिप्रेजेंट करता है वर्चूज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, L two in English language teaching stands for. L two मतलब टारगेट लैंग्वेज, एल वन जो एक मदर लैंग्वेज होता है, एल टू जो एक टारगेट लैंग्वेज होता है, जो वह क्या स्टैंड करता है, तो वह स्टैंड करता है any acquired language after mother tongue, यानी कि मदर टंग चाहे आपका हिंदी हो, उड़िया हो, पंजाबी हो, कोई भी हो, जब मदर टंग के बाद आप कोई दूसरी लैंग्वेज को एक्वायर करते हैं तो वह आपका एल टू हो जाता है। नेक्स्ट है blending, black formation, compounding and clipping are form of, तो यह वर्ड फॉर्मेशन है। नेक्स्ट है friends, what do you call the minimal minimum unit of meaning और ग्रामर फंक्शन। मतलब फ्रेंड्स यहाँ पे बोल रहा है कि स्मॉलेस्ट मीनिंगफुल यूनिट क्या कहलाता है, तो मॉर्फिम को हम लोग स्मॉलेस्ट मीनिंगफुल यूनिट कहते हैं, मतलब वर्ड की छोटी इकाई। नेक्स्ट है the Padma award were announced by the Rashtrapati Bhavan is an example हो, तो यह किस प्रकार का फिगर ऑफ स्पीच है, तो यह एक मेटानोमी है, क्योंकि यहाँ पे पद्मा अवार्ड है वह राष्ट्रपति भवन में अनाउंस्ड किया जा रहा है। नेक्स्ट है the study of the intended meaning of the speaker is pragmatic कहलाता है, मतलब स्टडी ऑफ इंटेंडेड मीनिंग कहलाता है प्रेग्मेटिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, the language which is the product of a multilingual situation who no native speaker is called pidgin. Friends pidgin है वह एक काम चलाऊ लैंग्वेज होता है, क्योंकि पिजिन में दो व्यक्ति जब बात करते हैं तो वह एक दूसरे का लैंग्वेज नहीं जानते हैं, इसलिए वह तीसरा लैंग्वेज को एक्वायर करते हैं ताकि वह कुछ भाषा बोल के वह अपना काम चला सके, तो वह पिजिन कहलाता है फ्रेंड्स। पिजिन के बाद क्रियोल आता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है according to Ferdinand de Saussure the specific act of a speech और utterance based on the rules of language is called, तो वह पैरोल कहलाता है। लैंग होता है यूज ऑफ फ्रेंड्स, लैंग होता है स्ट्रक्चर ऑफ लैंग्वेज और पैरोल होता है यूज ऑफ लैंग्वेज। तो यहाँ पे रूल्स ऑफ लैंग्वेज पैरोल कहलाता है। नेक्स्ट है Jakobson describe the vertical relation between any single word in a sentence and other words which can be substituted for it as relation, तो वह पैराडिग्मेटिक कहलाता है।
नेक्स्ट है Bakhtin, Mikhail Bakhtin's argued that no living word relates to its object in a singular way is the basis of, तो यह कहलाता है डायलोजिज्म। तो डायलोजिज्म क्या है? तो भक्तिन के द्वारा यह कॉन्सेप्ट दिया गया है जहाँ that no living word relate to its object in a singular way is the basis of dialogism. Dialogism refers to the use of conversation और shared dialogue to explore the meaning of something. मतलब किसी भी वर्ड, अ, मीनिंग को एक्सप्लोर करना ही डायलॉग कहलाता है। नेक्स्ट है which poem of Nissim Ezekiel deal with the sentiment of mothers. तो नाइट ऑफ स्कॉर्पियन, इस पोएम में निसिम एजिकियल के मदर को एक, अ, बिच्छू काट लेता है। जब वह रिकवर हो जाती है तो वह बोलती है कि ठीक है, यह बिच्छू मुझे काटा, मेरे बच्चे को नहीं काटा, नहीं तो उसे कितना दर्द होता। तो इस तरह से इ-, इस पोएम में निसिम एजिकियल ने अपनी मदर का सेंटिमेंट दिखाया है। और फ्रेंड्स, यह जो नाइट ऑफ स्कॉर्पियन है वह अपने कलेक्शन द एग्जैक्ट नेम में पब्लिश कराया था निसिम एजिकियल ने। नेक्स्ट है Navodaya Dasal, Laxman Gaikwad, Arun Dangal and Heera Bansod are representative writers. ये जो राइटर्स हैं वो दलित लिटरेचर से बिलोंग करते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स यहाँ पे दलित लिटरेचर में क्या था कि पहले छुआछूत तो होता था, तो उसी पे बेस्ड ये सारे राइटर अपने वर्क को लिखे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, name of the autobiography of Nayan Tara Sehgal. Nayan Tara Sehgal जो, जो, अ, कांग्रेस पार्टी की तरफ से के परिवार में से बिलोंग करती है, उनका जो, अ, ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल है वह कौन सा है? तो प्रिजन एंड चॉकलेट केक, यह एक इनका जीवनी कथा है। नेक्स्ट है who is the author of Gajar, Gajar Gochar. तो इसका जो राइटर है वो कौन है? तो विवेक सनबाग इस वर्क को लिखे हैं। नेक्स्ट है friends last question, how many chapter are there in Natyashastra. जो भरत मुनि के द्वारा लिखा गया है नाट्यशास्त्र वह कितने चैप्टर में है? तो 36 चैप्टर में है। और कितने डायलॉग हैं तो, अ, कितने लाइन्स है? तो 6000 लाइन्स है, वर्स है, पोइटिक वर्स है फ्रेंड्स। और इस नाट्यशास्त्र में भरत मुनि ने रसा एंड भाव का थ्योरी को दिया है जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और जो रसा थ्योरी भाव थ्योरी है वह 9 है जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो आपको देख लेना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन इससे आ सकते हैं। फ्रेंड्स, यह वीडियो काफ़ी लंबी हो गई लेकिन इन्फॉर्मेटिव है। और फ्रेंड्स, इस वीडियो के बीच में मैं थोड़ा सा अटक गई थी अटक गई थी फ्रेंड्स, क्योंकि इतना देर तक पढ़ाते पढ़ाते पढ़ते पढ़ते थोड़ी सी नर्वसनेस हो जाती है, तो इसके लिए I am so sorry. And friends, यह सीरीज ज़रूर से देखिए। यह series M P P S C assistant professor के लिए तो यूज़फुल है ही, एम पी सेट होता है उसके लिए यूज़फुल है, और किसी भी स्टेट से SET exam, UGC-NET या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर एग्ज़ाम होता है उसके लिए भी यह जो सीरीज़ है या जो वीडियो है यह बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, ये इसका जो one to two hundred question है उसका पीडीएफ मैंने अपने Telegram channel Sanvi Ki Pathshala पे भेज रखा है, तो आप चाहे तो वहाँ पे जाके या पीडीएफ नोट्स को ले सकते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, उस टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, तो आप वहाँ पे जाके ज़रूर से ज्वाइन कर ले Telegram channel. Friends, so that's all about ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व हम लोगों ने कर रखा है फ्रेंड्स। अब चलिए देखते हैं कि तीन मार्च को एग्ज़ाम होता है या नहीं होता है। अगर नहीं होता है तो थोड़ी सी डीमोटिवेशन है हमारे लिए, लेकिन अगर हो गया तो बहुत ही अच्छी है। ऑल द बेस्ट, हंड्रेड परसेंट अपना दे के आइएगा, चाहे सिलेक्शन हो या नहीं हो, अपना हंड्रेड परसेंट देना ही देना है। फ्रेंड्स, यह वीडियो कैसी लगी और यह फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिखिएगा। और वीडियो या थोड़ी भी हेल्पफुल लगे आपको देख के तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर से करें और सब्सक्राइब ज़रूर से करें फ्रेंड्स। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.